उक्रेन की सेना ने ओदेसा के पास काला सागर में मिलिटरी ड्रिल कर रूस को अपनी ताकत दिखाई। जंग का अभ्यासकर युक्रेन ने ये संदेश दे दिया कि उसकी सेना काला सागर के किनारे वसे क्राइमिया पर बड़े हमले की तैयारी में। क्योंकि पिछले कई महीने से जेलिंस्की की फॉज क्राइमिया को पुतिन से छीनने की विराक में जूटी है इसके लिए वो लगातार क्राइमिया के अलग-अलग शेहरों को ड्रोन से निशाना भी बना रही है और अब युक्रेन ने ओदेशा के पास काला सागर में जंग का अभ्यास कर अपने इरादे साफ कर दी इस मिलिटरी ड्रिल का एक वीडियो भी जारी किया गया जिसमें युक्रेन का एक जंगी जहाज समंदर में तेजी से आगे बढ़ता दिखा इसके बाद उस पर लगी एंटी एक्राफ्ट गन से ताबर तोड फाइरिंग की गई बाद में मशीन गन से भी समंदर में दुश्वन को धेर करने का अभ्यास किया गया इसी तरह युक्रेन के सेनिक समंदर में पहले से तैक येगा टागेट पर गूलिया चलाते नजर आए उधर अमेरिकी अख़वार न्यूजवीक ने दावा किया कि पुतिन ने रूसी सेना के बड़े अधिकारियों के नौकरी छोड़ने पर पाबंदी लगा दी मतलब ये कि रूसी सेना में मौझूद अधिकारी अब अपनी मर्जी से नौकरी तक नहीं छोड़ सकते क्योंकि पश्चिमी मीडिया का दावा है कि युक्रेन पर हमला करने के बाद रूसी सेना के कई बड़े अधिकारी अपने पद से इस्तीफा देना चाहते थे अलगि उस दोरान किसी तरह से सेना के अफसरों को मना लिया गया था लेकिन अब अमेरिकी अखबार न्यूस वीक का दावा है कि जंग लंबी खिचने की वज़े से रूसी सेना के अधिकारी थक चुके हैं और वो युदिस से बचने के लिए सेना की नौकरी छोड़ना चाहते हैं इसलिए पुतिन ने सेना के बड़े अधिकारीयों के इस्तीफा देने पर पाबंदी लगा दी क्योंकि पुतिन को इस बात का डर सताने लगा है कि अगर एक साथ बड़े अधिकारियों ने स्टीफा दे दिया तो उनकी सेना में विद्रो हो जाएगा जिससे पुतिन के सामने युक्रेन जंग हारने का खत्रा मंडराने लगेगा इधर फंड की कमी से जूज रही एरलाइन कमपनी गो फर्स्ट की मुश्किलें और ज़्यादा बढ़ सकती हैं ऐसा इसलिए क्योंकि भुक्तान ना होने की वज़े से उसे लीज पर लिए विमान लोटाने पड़ सकते हैं और अगर ऐसा हुआ तो गो फर्स्ट एरलाइन की मुश्किलें काफी बढ़ जाएंगी असल में एक विमान कमपनी ने दिल्ली हाई कोट में याचिका दायर की है जिसमें भुक्तान ना मिलने पर लीज पर दिये गए विमानों की वापसी की मांग की गई इस समय गो फर्स्ट एरलाइनस फंड की कमी से जूज रही है हालात ऐसे हैं कि विमानों को ओड़ाने तक का खर्चा पूरा नहीं हो पा रहा ऐसे में अगर उसे लीज पर विमान देने वाली कमपनिया अपने विमान भी वापस ले लेंगी तो Go First Airlines की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ जाएंगी इस बीच हाथी का एक E-Rikshya को धकेलने का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो गया ये वीडियो बिहार के वैशाली जिले का है जिसमें वो हाथी E-Rikshya को पीछे से धक्का लगाता दिखाई दिया सामने आए वीडियो में E-Rikshya को एक आदमी धकेलने की कोशिश करता नजर आया उसने E-Rikshya को कच्चे रास्ते पर थोड़ी देर तक धकेला लेकिन रेट ज्यादा होने की वज़े से वो उसे बाहर नहीं निकाल पाया जिसके बाद पीछे से आ रहे है उस हाथी से मदद ली गई पर जैसे ही हाथी ने E-Rikshya को धकेलना शुरू किया तुरंत E-Rikshya की रफटार बढ़ गई और वो रेट से बाहर निकलाया इस दोरान किसी ने इसका वीडियो अपने फोन में रिकॉर्ड कर लिया जो बाद में वारल हो गया क्योंकि मौल में लगी आग धीरे धीरे फैलती जा रही थी जबकि लप्तों से उटने वाले काले धुए ने लोगों को खौफ से भर दिया आनकि जैसे ही आग लगने की जानकारी दमकल कर्मियों को मिली वो वहां पहुंच कर उसे बुझाने में जुट गए जिसके बाद काफी मशक्कत के बाद आग को बुझा दिया गया राजधानी क्वाललूंपूर के उस मौल में जिस वक्त आग लगी अंदर कई लोग भसे हुए थे अलकि राहत की बाद ये रही कि सभी को समय रहते बाहर निकाल लिया गया मौल में आग किस वज़े से लगी इसका पता नहीं चल सका इस बीच बश्चिमी मीडिया ने दावा किया कि अमेरिका ने आपल के एक फूर्व करमचारी पर तक्नीक चुरा कर चीन भाग जाने का आरोब लगाया